Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो ये सुबह के छः बजे का ये टाइम है और छः बजे उठ चुकी हूँ मैं। आजकल ना छः बजे अच्छा खासा उजाला हो जाता है और हमारे यहाँ पे ना धूप भी इतनी जल्दी निकल जाती है, साढ़े छः होते हैं, मतलब छः सवा छः बजे तक ना आपको सूरज निकलता हुआ दिख जाता है। अभी चलिए मैं उठ चुकी हूँ, सबसे पहले अपना ब्रश वगैरह कर लेंगे, उसके बाद जो है बच्चों को स्कूल भेजने की तैयारी करेंगे। तो कल मेरा कोई video नहीं आया था, आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि दीदी video क्यों नहीं डाला आपने, आप ठीक तो हो। तो बस ऐसे ही ना कभी कभार मन नहीं करता मेरा video डालने का, बहुत ज़्यादा ना टायर्ड फील करती हूँ जब मैं, तो फिर मैं गैप ले लेती हूँ ताकि थोड़ा सा अपने माइंड को भी रिलैक्स रखूँ और अपने आइज़ को भी थोड़ा सा मैं आज रिलैक्स दूँ, क्योंकि एडिटिंग वगैरह करने में ना आंखों में मेरा बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। तो कल का दिन मैंने रेस्ट करा है, बाकी तबीयत ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि मेरी तबीयत कुछ ख़राब है। चलिए जी अपना ठंडे ठंडे पानी से फेस वगैरह वॉश करा है, आ गई हूँ किचन में। और किचन में आके सबसे पहला काम होता है ये बास्केट में जो बर्तन भरे हुए हैं इनको इनकी प्लेस पर अरेंज करने का। रात को इनको लगा के नहीं सोती हूँ क्योंकि बर्तन गीले रहते हैं और गीले बर्तन लगाने से ना जो स्टैंड वगैरह है उसमें जंक लग जाता है, और अगर आपके कैबिनेट वगैरह हैं बने हुए तो उनमें भी हम गीले बर्तन नहीं रख सकते क्योंकि वुड होता है ना वो, तो उसमें लकड़ी वगैरह ख़राब होने का डर रहता है। तो मॉर्निंग का टाइम मैं निकाल लेती हूँ अपने बर्तनों को जो है उनके प्लेस पर अरेंज करने के लिए। और मॉर्निंग में जब बर्तन लगाती हूँ ना तो ऐसे बर्तन लगाती हूँ ताकि एक बर्तन लगाए दूसरे बर्तन को भी खबर ना हो कि ये बर्तन लगा रही है, क्योंकि सभी लोग सोए हुए होते हैं और किसी की नींद ख़राब करना फिर अच्छा नहीं लगता। और आप लोगों ने ध्यान भी दिया होगा जब हम अर्ली मॉर्निंग सोए हुए होते हैं बिल्कुल गहरी नींद में और कोई कटर पटर की आवाज़ करे ना तो वो आवाज़ बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है। तो इसलिए मैं इस तरीके से बर्तन लगाती हूँ ताकि मेरे काम भी होते रहे और किसी की नींद भी ख़राब ना हो। फिलहाल चलिए सारे बर्तनों को उनकी प्लेस पर अरेंज कर लिया है। और डेली की हैबिट है किचन में आने के बाद किचन में मैं एक गीला कपड़ा ज़रूर से मार लेती हूँ। काउंटर टॉप में एक बार कपड़ा वगैरह मार लिया, अपने गैस स्टोव और इंडक्शन वगैरह सब कुछ कर लिया है साफ़। वैसे तो रात को साफ़ करके ही सोती हूँ, पर मॉर्निंग में मैं एक कपड़ा मार लेती हूँ, उसके बाद जो है मेरे मॉर्निंग के काम शुरू हो जाते हैं। तो चलिए सबसे पहला टाइम जो होता है मेरा मॉर्निंग का वो होता है खुद को देने का, क्योंकि हम लेडीज़ में ये आदत होती है, सबको तो हम टाइम पूरा देते हैं पर जब खुद की बारी आती है तब हम लापरवाही कर देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। यहाँ पे मैं डेली मॉर्निंग में आजकल जीरा और सौंफ का पानी पीती हूँ गर्म करके। तो दो गिलास मैं पानी डालती हूँ और इसको बॉईल करके मैं एक गिलास तक बना लेती हूँ। तब तक मैं इसको आराम से बॉईल होने देती हूँ और जब ये एक गिलास के समथिंग रह जाता है तो इसका कलर बिल्कुल ही चेंज हो जाता है और उसके बाद हम इस पानी को आराम से सिप सिप करके इंजॉय करेंगे। जब तक मेरा पानी बॉईल होता है, क्योंकि इसको बॉईल होने में आराम से पंद्रह बीस मिनट लग जाते हैं।
तुरंत गर्म करके नहीं पीना होता है, उसको अच्छे से बॉईल करके ना जब पानी की क्वांटिटी आधी रहे तब हमें उसको पीना है, तो उसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। इतनी देर में मैं कर लेती हूँ अपने घर में पूरा झाड़ू। मॉर्निंग की झाड़ू मैं अर्ली मॉर्निंग ही लगा लेती हूँ, जैसे कि आप सबको पता है। तो सारे घर में मैंने झाड़ू लगा ली है। सबसे पहले बारी आती है किचन में झाड़ू लगाने की। किचन के बाद बाकी सारे रूम में मैं झाड़ू लगा लेती हूँ। बाहर की झाड़ू भी मैं मॉर्निंग में ही आजकल लगा लेती हूँ, क्योंकि जब मेरे घर की झाड़ू लग जाती है ना उसके बाद ही मैं अपना मेन डोर ओपन करती हूँ और बाहर तक पूरी स्टेयर्स वगैरह मैं झाड़ू लगा के आ जाती हूँ, तो अच्छा लगता है। उसके बाद अगर आप दरवाजे वगैरह खोलते हो ना तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सा फील होता है। जब तक मेरे पूरे घर में झाड़ू लगती है तब तक मेरा पानी भी हो जाता है तैयार। और फिर मैं इंडक्शन को बंद करके थोड़ा देर पानी को हल्का सा ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। बिल्कुल ठंडा नहीं पीती, जैसे हम चाय पीते हैं सिप सिप करके उस तरीके का ही मैं पानी पीती हूँ। और इसको पीने के लिए आराम से मुझे पंद्रह बीस मिनट लग जाते हैं। तो ये मैं आराम से अपना इंजॉय करके इस पानी को पीती हूँ। इसका टेस्ट भी ना मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी इसमें मैं हनी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करती, सिंपल सा जीरे और सौंफ का पानी पी लेती हूँ। और जीरे और सौंफ की जो खुशबू होती है ना वो बहुत अच्छी आती है, तो पानी पीने में भी अच्छा लगता है। पानी वगैरह पिया, उसके बाद जो है आ गई हूँ अगेन किचन में और अब बना लेते हैं सभी के लिए नाश्ता। आज मैं बहुत हेल्दी नाश्ता बनाने वाली हूँ सभी लोगों के लिए। तो नाश्ते में मैं आज बनाने वाली हूँ चीले, बेसन के चीले बनाऊंगी मैं। और चीले में मैं वेजिटेबल्स वगैरह और तो कुछ भी नहीं डाल रही, बस प्याज और टमाटर डालूंगी और ग्रीन चिलीज़ डाल दूंगी थोड़ा सा। ये बनेगा मेरे और हस्बैंड के लिए, बाकी बच्चों के लिए अक्रिस की फरमाइश पे ही खास करके बन रहा है, क्योंकि बिट्टू को तो टिफ़िन लेके जाना नहीं है, उसका एग्ज़ाम है और अक्रिस खाली टिफ़िन लेके जाएगा। आज बिट्टू का पहला पेपर है तो बस थोड़ा सा वो उसको भी मैंने जल्दी उठा दिया था। अभी वो अपना रिवीजन वगैरह कर रही थी, थोड़ा सा रिवाइज़ कर रही थी, सॉरी, थोड़ा देर वो अपना रिवाइज़ कर लेगी। उसके बाद जो है कपड़े वगैरह उसने पहन लिए हैं। तो वो कल रात को ही बोली थी मम्मा मुझे जल्दी उठा देना, मुझे अपना रिवाइज़ करना है। जबकि वो ना जाते जाते तक रिवाइज़ करती रहती है। बच्चों को भी अपनी पढ़ाई की ना टेंशन बहुत ज़्यादा रहती है और उससे ज़्यादा टेंशन मुझे हो रही है, बस अच्छे से एग्ज़ाम हो जाए उसका। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है मैं बेसन मैंने घोलने के लिए रख दिया था और बेसन को आप थोड़ा देर रेस्ट में रख दो ना तो आपके चीले एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट अच्छे बनते हैं। तो बेसन को मैंने भिगोने के लिए छोड़ दिया था झाड़ू लगाने से पहले ही और उसके बाद बेसन में मैंने अभी नमक डाला है और थोड़ा सा मिर्ची और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैंने इसमें क्रश कर दिया है अजवाइन। बिना अजवाइन के चीले अच्छे नहीं लगते हैं तो अजवाइन भी मैंने इसमें क्रश कर रखा है थोड़ा सा। थोड़ा अजवाइन की जो खुशबू आती है ना वो अच्छी लगती है। तो अभी मैं दो चीले बनाऊंगी, बिल्कुल पतले से और छोटे छोटे से, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े और मोटे नहीं बनाऊंगी मैं। ये बना रही हूँ मैं अक्रिस के टिफ़िन के लिए। अक्रिस जाएगा स्कूल, बिट्टू को तो टिफ़िन लेके जाना नहीं है, उसकी छुट्टी जल्दी हो जाएगी तो वो ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक घर पे आ जाएगी।
बाकी अक्रिस तो अपने टाइम पे ही आएगा, तो आज उसका भी ना मन नहीं था स्कूल जाने का। बार बार बोला था मम्मा भैया की छुट्टी जल्दी हो जाएगी तो मुझे भी नहीं जाना है, या फिर मुझे भैया के साथ ही लेके आपको आना पड़ेगा। बच्चे ऐसा करते हैं ना, वैसे मेरे बच्चे आपने देखा होगा कभी छुट्टी नहीं करते हैं। स्कूल से जब छुट्टी होती है तभी वो घर पे आपको दिखते होंगे, बाकायदा कभी मैं उनकी छुट्टी नहीं कराती हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता बच्चों की छुट्टियाँ कराना। तो वो बोल तो रहा था पर स्कूल वो गया है ऐसा नहीं है, एक दो शब्द बच्चे बोलते ही हैं, उसके बाद उनको थोड़ा मनाओ तो बच्चे मान भी जाते हैं। तो जी यहाँ पे बच्चे के लिए मतलब अक्रिस के लिए मैंने दो चीले बना दिए हैं। बिट्टू को इस बीच में मैंने नाश्ता करने के लिए दे दिया है। उसको मैंने एक गिलास मिल्क दिया है गरम करके, उसके साथ दिया है कॉम्प्लेन जो कि केसर और बादाम वाला मैं आजकल उसको दे रही हूँ। उसका टेस्ट ना उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है। और अब जो है यहाँ पे उसके साथ मैं उसको दो टोस्ट दे देती हूँ, तो वो टोस्ट वगैरह खा के जाएगी क्योंकि लंच तो लेके जाना नहीं है। तो ग्यारह बजे तक बच्चों को भूख लगी जाती है, तो फिर मैंने उसको ज़बरदस्ती बोला है बेटा खा के जाना है आपको। और उसने बोला मम्मा मुझे एक चोकोपाई दे देना, मैं अपने टिफ़िन में रख के ले जाऊंगी, जब मेरा एग्ज़ाम हो जाएगा अगर मैम खाने के लिए अलाउड करेंगे ना तो मैं इसको खा लूँगी। तो मैंने बोला बेटा ठीक है मैं रख दूँगी। फ़िलहाल यहाँ पे हस्बैंड के लिए अभी चीले में बना रही हूँ, अपने लिए मैं अभी से नहीं बनाऊँगी, अपने लिए मैं गरम गरम ही बनाऊँगी जब मैं अपने सारे काम ख़त्म करके नहा धो के पूजा पाठ करके जब मैं अपना नाश्ता करती हूँ उसी टाइम मैं इनको खाऊंगी, क्योंकि चीला ना फिर ठंडा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, एकदम ड्राई ड्राई सा फील होता है, वो खाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आता। तो इसलिए मैं गरम गरम चीला अपने लिए एक बनाऊंगी। फ़िलहाल यहाँ पे हस्बैंड के लिए चीला बना रही हूँ और साथ में यहाँ पे मैं अक्रिस का टिफ़िन भी पैक कर दूँगी।
Bye, all the best.
Thank you.
गलत मत लिखना, क्वेश्चन पेपर अच्छे से रीड करना, उसके बाद अच्छे से आंसर लिखना।
ठीक है।
बाय।
आप एक्सरसाइज करती तो मैंने दोनों याद करी है। स्कूल में वैसे मुझे टाइम मिलेगा रिवाइज करने के लिए?
अब मुझे नहीं पता ना बेटा, टाइम से जाओगे तभी तो टाइम मिलेगा।
बाय मम्मा।
बाय।
बिट्टू चली गई है स्कूल, उसके डैडी गए हैं उसको छोड़ने के लिए। तो अभी हस्बैंड आएंगे घर क्योंकि उसको एग्ज़ाम्स में थोड़ा जल्दी जाना है, आठ सवा आठ बजे तक, मतलब आठ पंद्रह आठ बीस तक उनको स्कूल पहुंचना है, तो वो जल्दी चली गई थी। पहला दिन तो होता भी है ना, बच्चों को भी थोड़ा सा एक्साइटमेंट भी होता है, साथ में नर्वसिंग भी होती है, तो उनको ये होता है कि हमें लेट ना हो जाए। तो वो कल रात से बोले थे मम्मा मुझे जल्दी उठा देना नहीं तो मुझे लेट हो जाएगा, तो हमारी मैम ने बोला है कि मैं एग्ज़ाम में बैठने नहीं दूँगी। तो बच्चों को भी अपनी टेंशन रहती है, तो वो चली गई थी टाइम से। उसके बाद देखिए बिट्टू गई है, अक्रिस का टिफ़िन मैंने पैक कर दिया है। अक्रिस के लिए चीले रखे हैं, साथ में एक चोकोपाई रखी है और दो तीन कुकीज़ रख दी हैं उसके लिए मैंने। अभी जो है यहाँ पे मैं बना रही हूँ चटनी, क्योंकि हस्बैंड चीले चटनी के साथ ही पसंद करते हैं और मुझे भी चीले चटनी के साथ ही पसंद है। तो मैं बिल्कुल प्याज टमाटर वाली चटनी बना रही हूँ और ये टमाटर वाली जो खट्टी खट्टी चटनी होती है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो टमाटर लिए हैं मैंने यहाँ पे तीन से चार दाने और एक दाना ऐसी मैंने प्याज का डाल रखा है। प्याज हमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि फिर प्याज का टेस्ट ज़्यादा आता है ना तो फिर वो अजीब सा ही हो जाता है, मीठा मीठा सा अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर लिए, प्याज लिया और ढेर सारी ग्रीन चिलीज डाल दी हैं। एक टुकड़ा अदरक का डाला है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है और थोड़ा सा ड्राई जो मिर्च आती है, सूखी लाल मिर्च, वो डाल दी है। बस मिनटों में हमारी चटनी बनके तैयार। और सबसे मेन चीज़ लहसुन, बिना लहसुन के तो चटनी का मज़ा आता ही नहीं है, तो मैंने इसमें लहसुन की कलियाँ भी डाल रखी है ढेर सारी। तो बस यहाँ पे हस्बैंड के लिए नाश्ता बनके तैयार हो गया है। हस्बैंड को नाश्ता कराया और हस्बैंड को चीले काफ़ी पसंद आए। गरम गरम चीले चटनी के साथ बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अभी हस्बैंड को और अक्रिस भी चला गया है अपना नाश्ता वगैरह करके। अब मैं अपने लिए चाय लेके आ गई हूँ, अपनी चाय इंजॉय करूँगी। उसके बाद चाय पीने के बाद तुरंत लग गई हूँ अपने काम पे। जब मैं मॉर्निंग की चाय पीती हूँ ना, उस टाइम मैं कोई भी काम नहीं करती सच में, क्योंकि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब मैं अपनी मॉर्निंग की चाय पीऊँ। उस टाइम पर कुछ भी काम करना, अपनी चाय को मैं रिलैक्स होकर इंजॉय करती हूँ, तो मुझे बड़ा मज़ा आता है अपनी चाय पीने में। चाय पी ली है मैंने, फीकी चाय है बिल्कुल, गुड़ वाली ही मैं लेती हूँ, चीनी वाली नहीं लेती हूँ। चाय पीने के बाद यहाँ पे सारे काम तो हो ही गए थे, बस एक झाड़ू लगा सॉरी पोछा लगाना था और डस्टिंग करनी थी, क्योंकि टेबल बहुत गंदा हो रहा था। और चाहे आप पानी वगैरह से ना गीले कपड़ा मार के कितना भी डस्टिंग कर लो, पर जब आप कॉलिन से क्लीनिंग करते हैं, डस्टिंग करते हैं ना, तो कॉलिन अपना एक अलग ही साइन छोड़ देता है। तो अच्छी सॉरी क्या बोलते हैं, डस्टिंग होती है कॉलिन से। तो बस मैंने कॉलिन से जहाँ जहाँ मुझे डस्टिंग करनी थी पूरे घर में डस्टिंग कर दी है। अंदर वाले रूम में भी करी थी, मंदिर वाला रूम जो है वहाँ पे फ्रिज था और अलमीरा वगैरह उसमें भी करी थी, पर सारी चीज़ें सूट करना ना पॉसिबल नहीं होता, video काफ़ी लेंदी हो जाता है और आप भी एक चीज़ देख देख के फिर बोर ना हो जाएं, तो छोटे छोटे से पार्ट्स आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। उसके बाद जी मैं यहाँ पे नहा के आ गई हूँ। नहाने के बाद आज मैंने बाल धो के नहीं नहाया है, तो एक मेरी सब्सक्राइबर है जो मुझे शायद देहरादून से ही देखती हैं, जब भी मैं कोई भी सूट वगैरह डालती हूँ उनका कमेंट आता है कि दीदी अच्छा लग रहा है, वुलन का है क्या है करके। तो सर्दियों में तो मैं ज़्यादा ना वुलन के ही कपड़े पहनती हूँ, जो भी मेरे गर्म सूट वगैरह होते हैं वही पहनती हूँ। और अभी जो सूट मैंने पहन रखा है ये भी वुलन का ही है, गर्म है, ये फ्रॉक टाइप में है और ये सूट मुझे अपना बहुत ज़्यादा पसंद है। आप यकीन नहीं मानोगे, इस सूट को कम से कम 10 से 11 साल हो गए हैं, 10 साल हो गए हैं जब मैंने ये सूट लिया था, तब शायद मेरी बिट्टू भी नहीं हुई थी, तब से तब बिट्टू ना मेरे पेट में ही थी, मैंने ये प्रेगनेंसी की वजह से ही लिया था क्योंकि थोड़ा सा खुला खुला सा था ना, तो उस टाइम पे तो मैं थोड़ा पतली भी ज़्यादा थी, तो ये खुला खुला सा था तो फिर अच्छा लगता था, मतलब प्रेगनेंसी में इस टाइप के कपड़े ना। तो देखिए 10-11 साल इस सूट को हो गए हैं, अभी तक मैंने इसको रिजेक्ट नहीं करा है। कपड़ा भी ना इसका बहुत अच्छा है, आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि इतना पुराना सूट है, देख के भी काफ़ी मुझे इससे पहनने में अच्छा लगता है, तो मैं इसको रिजेक्ट ही नहीं करती हूँ। जब तक चल रहा है तो इसको अच्छे से घिस लेंगे। अभी चलिए यहाँ पे मैंने मंदिर में दिया दिया सॉरी आज मैंने नहीं जलाया है, दिया आज बिट्टू जला के चली गई थी कि मम्मा आज मेरा एग्ज़ाम है ना, तो दिया जला के मैं जाऊँगी, तो उसने मॉर्निंग में दिया जला दिया था।
बस मैंने अपने रूटीन में मॉर्निंग में थोड़ा चेंज करा है। मैं सुबह सुबह सूरज देवता को जल ज़रूर चढ़ाती हूँ, तो बस मुझे जल चढ़ाना था। वो मैं नाश्ते से पहले वैसे भी मंदिर में हाथ में ज़रूर जोड़ लेती हूँ, चाहे कोई दिया जला के जाए चाहे ना जाए। तो अगर जैसे दिया जला होता है ना तो बस एक बार मत्था टेक लिया, हाथ जोड़ लिए तो अच्छा लगता है। बस फिर मैंने जल वगैरह चढ़ाया भगवान जी को। उसके बाद मैं आ गई हूँ अपना नाश्ता बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे नाश्ते के लिए चीला गैस पे रख दिया था ढक के हल्के आंच पे पकने के लिए, क्योंकि प्याज टमाटर है ना तो उसको थोड़ा सा पकाना पड़ता है। तो चीला मेरा बहुत अच्छे से पक गया था, एक साइड से तो बिल्कुल क्रंची हो गया था, क्योंकि दिया वगैरह जलाने में फिर टाइम लग जाता है ना, तो फिर एक साइड से क्रंची हो गया था। अभी थोड़ा सा उसको और क्रंची करूँगी, क्योंकि मुझे क्रंची क्रंची से चीले अच्छे लगते हैं। साथ में यहाँ पे जो चटनी बनाई थी इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक टिफ़िन में, क्योंकि जार में वॉश कर दूँगी। जार बहुत बड़ा होता है और जो मेरा चटनी वाला जार है ना वो बिल्कुल ख़राब हो गया है, टूट गया है। उसके नीचे के जो भी रिंग्स होते हैं वो सारा टूट गया है, तो वो मैंने रख दिया ऐसी। और जिसमें मैं चटनी बना रही हूँ आजकल, इसका भी ढक्कन पता नहीं कहाँ खो गया, मिल ही नहीं रहा है, तो मैं ऊपर से प्लेट रख के इस तरीके से चटनी बना लेती हूँ। तो बस चटनी है, साथ में मेरे लिए एक चीला है। अभी फटाफट से मैं अपना नाश्ता कर लूँगी। नाश्ता करने के बाद चली गई थी मैं बिट्टू को लेने। इस बीच में मैंने दूध लाई थी और थोड़ा देर रेस्ट भी करा था, मैंने अपने घर पे बात भी करी थी। तो बस अभी उसके बाद यहाँ पे मैं ना बिट्टू को स्कूल लेने गई थी और बिट्टू के कपड़े वगैरह चेंज करे, उसके कपड़े टका दिए हैं। एग्ज़ाम पेपर देख लिया है उसका, बेटा क्या लिख के आए क्या लिख के नहीं आए, जो कि हर माँ पूछती है अपने बच्चों से, तो थोड़ा तसल्ली हो जाती है बच्चों का एग्ज़ाम कैसा गया है। तो यहाँ पे बिट्टू का पेपर वगैरह पड़ा, वैसे वो अच्छा गया है, मतलब देख के तो अब बाकी नंबर देख के पता चलेगा कैसा गया है। और यहाँ पे वो आते ही बोलने लगी मम्मा मेरे लिए एक रोटी बना दो, मुझे भूख लग गई है, क्योंकि मॉर्निंग से बच्चा भूखा प्यासा गया है, वही दूध वगैरह तो फिर ऐसे ही हजम हो जाता है जल्दी। तो वो जब भी एग्ज़ाम करके आती है ना ग्यारह बजे पेपर जब भी उसके होते हैं, तो वो घर पर आके खाना ज़रूर खाती है। तो मैंने इसलिए बनाया भी नहीं था कि गरम गरम बोलेगी तो गरम गरम ही मैं बना दूँगी। तो वो बोलने लगी मम्मा मेरे लिए रोटी और एग बना दो, तो मैं उसको रोल बना के दे दूँगी। मैंने रोटी भी इतनी मोटी बना दी है एक बड़ी साइज़ की, ताकि दूसरी रोटी खाने की ज़रूरत भी ना पड़े। और वो दूसरी रोटी ना खाती भी नहीं है, उसको बस एक रोटी खानी होती है नाश्ते में। बस रात को दो रोटी खाती है वो, नाश्ते में हमेशा एक ही रोटी खाती है। तो मुझे पता था दूसरी रोटी तो मांगने से रही, तो मैंने एक रोटी ही मोटी सी बना दी है ताकि उसका पेट अच्छे से भर जाएगा। अभी थोड़ा देर वो टीवी देखने में लगी हुई है, उसके बाद उसको थोड़ा देर में पढ़ने बिठा दूँगी। अभी थोड़ा देर ना उसका माइंड भी थोड़ा फ्रेश करना ज़रूरी है, तो टीवी वगैरह देख लेती है वो। फ़ोन मांगती है, मेरे से कोई पूछ भी रहा था कि दीदी आपके बच्चे स्कूल से आके फ़ोन नहीं चलाते हैं क्या, मेरे बच्चे तो फ़ोन मांगते हैं आते ही।
तो देखिए, फ़ोन तो सभी के बच्चे मांगते हैं, पर मैं अपने बच्चों को फ़ोन बिल्कुल नहीं देती हूँ। मेरे बच्चे आपको यकीन नहीं आएगा, बस संडे के दिन फ़ोन चलाते हैं एक घंटा बस। उसके अलावा पूरे हफ्ते भर में मेरे बच्चे फ़ोन नहीं चलाते। संडे को भी मैं दे देती हूँ कि चलो थोड़ा देर चला लो लंच वगैरह करने के बाद। बाकी ऐसा नहीं है कि मैं उनको डेली फ़ोन देती हूँ, मेरे बच्चे फ़ोन नहीं चलाते हैं। टीवी देखते हैं, टीवी में अपना सिमचैन कार्टून वगैरह देखते हैं। तो टीवी तो बच्चों को ज़रूरी है, या तो टीवी या तो फ़ोन फिर बच्चे मांगते ही हैं। और फ़ोन में ना आजकल मुझे तो बड़ा डर लगता है, बच्चे क्या देख रहे हैं क्या नहीं देख रहे हैं कुछ पता नहीं है, क्योंकि फ़ोन एक ऐसी चीज़ है जो कि अच्छा देखने वाला होता है तो अच्छा भी देखता है और जो गलत बिगड़ने वाला होता है वो कुछ भी उसमें देख सकता है। क्योंकि आजकल के बच्चे ना शॉर्ट video वगैरह देखते हैं यूट्यूब में, तो फिर कब क्या देख ले कुछ भरोसा नहीं है। तो भैया मेरे को डर लगता है, मैं नहीं देती फ़ोन। बाकी संडे को देती भी हूँ तो मैं देखती रहती हूँ बच्चे क्या देख रहे हैं। और यहाँ पे चलिए जी, बिट्टू के लिए मैंने रोटी बना दी थी, अभी एग बना रही थी और उसको भूख इतनी तेज़ थी, बार बार किचन में आ रही थी, मम्मा जल्दी दो जल्दी दो। तो यहाँ पर एग बना दिया है मैंने एक अंडे का, और ये इनफ होता है बच्चों के लिए नाश्ता, हेल्दी नाश्ता भी होता है। काफ़ी देर तक ना बच्चों का पेट इससे फुल भी रहता है और मेरे बच्चे तो एग रोटी वगैरह बड़े शौक से खाते हैं। तो चलिए यहाँ पे बिट्टू को रोल बना के दे दूँगी, उसके बाद मेरे लंच के काम होंगे वो करूँगी आराम से। फ़िलहाल अभी आज की video को यहीं पर एंड करूँगी। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का video पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा video पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई video में, तब तक के लिए bye bye and take care.